नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे चानल पर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 10, 11 और 12 सितंबर के लिए दैनिक राशेफल आए शुरू करते हैं और देखते हैं आपका दिन कैसा रहेगा पहली राशे लेते हैं मेश राशी आपके लिए पहला कार्ड अपियर हुआ है 4 of the pentacles दूसरा कार्ड अपियर हुआ है 3 of the pentacles और तीसरा कार्ड अपियर हुआ है 10 of the wands तो मेश राशी आपके लिए 10 सितंबर का जो दिन है इस दिन आप अपने आपको थोड़ा सा बांध कर रखने वाले हैं इस दिन आप अपनी उर्जा और अपने विचारों को अपने ही अंदर समेट कर रखेंगे और दूसरों से अपने आपको व्यक्त करने में थोड़ी सी परिशानी का अनुभो करेंगे मेचराशी इस दिन हो सकता है कि आप थोड़ा डिससाटिसफाइड रहें खास करके उन चीजों से डिससाटिसफाइड रहें जिन चीजों को आप चाहते तो हैं कि वे आपकी लाइफ में हूँ लेकिन चुकि वे चीज़ें आपकी लाइफ में नहीं हैं इसलिए आप थोड़ा सा dissatisfaction feel कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर इसके विपरीत एक और समस्या या situation यह है कि आपके जीवन में कुछ ऐसी चीजें हैं जिन्होंने आपके जीवन को बहतर बनाया है लेकिन आप उनकी और उतना ध्यान नहीं दे पा रहे हैं जितना ध्यान देना चा कि और अपने आपको मोने ना कि उन चीजों के लिए दुखी हो जो चीजें आपके पास नहीं हैं 11 सिप्टेंबर का जो दिन है इस दिन धन को लेकर के आपको थोड़ा सावधान रहना चाहिए क्योंकि पहली चीज आपका धन अधिक मात्रा में खर्च हो सकता है और दूसर कि 11 सिप्टेंबर को अगर आप थोड़ा ध्यान रखें तो बहतर होगा 12 सिप्टेंबर का जो दिन है इस दिन समाज में आपकी प्रतिष्ठा और सम्मान में वृध्धी होगी आपका कोई महत्वपूर कारे पूरा हो जाएगा जिसकी आप खोशी भी मनाएंगे इसके अला कि 11 सिप्टेंबर का जो दिन है उस दिन धन को लेकर कुछ समस्या हो सकती है लेकिन फिर भी परिवार को लेकर कोई समस्या नहीं है पर्सनल रिलेशन्शिप में किसी प्रकार की समस्या नहीं रहेगी अब प्रेम संबंदों की बात करते हैं 11 सिप्टेंबर के दिन अपने प कि वज़ाई या हो कि आपको ऐसा मैसूस हो कि आपका प्रेमी आपका फाइदा उठाने के कोशिश कर रहा है या फाइदा उठाने के कोशिश कर रही है 12 सितंबर का जो दिन है इस दिन अपने प्रेमी के साथ एक सुख़ग और रोमांचक समय ब्यतीद कर पाएंगे और उसके साथ कुछ गंभीर विशियों पर आप विचार विमर्ज भी कर पाएंगे तो दोस्तों ये था राशिफल 10, 11 और 12 सितंबर के लिए मेरा ये प्रोग्राम आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके बता सकते हैं अगर आपके कोई सुझाओ इत्या दियें तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं विडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा धन्यवाद नमस्कार